हेलो गाइज वेलकम बैक तो माई चैनल स्टडी टॉक्स विद अर्शी सैफी तो फ्रेंड्स आज हम बात करने वाले ऐसे ऑन मदर टेरेसा तो फ्रेंड्स आज जो भी हमारे चैनल पर पहली बार आये हैं तो प्लीस पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हम एंटार लाइफ वाज डिवोटेट तो सेर्विंग दा पूर एंडेरी पीपल्स तो मदर टेरी सा क्या एक ग्रेटेस्ट हस्ती है इस दुनिया की एस एवर प्रोड्यूस्ड की एंटार राइफ वाज जीवन उन्होंने अपनी पूरी जीवन है उसको किसको पूर गरीब लोगों को और जरूरत मुंद लोगों को के लिए अपना पूरा जीवन त्याग दिया रिस्पाइट बेंग ए नॉन इंडिया की लोगों की और मदर टेरी सा रिसीवड उनको जो ये नाम मिला मदर टेरी सा कहां से मिला एक चर्च में उन्होंने काम किया था वहां से उनको ये नाम मिला सेंट टेरी सा नाम के चर्च था है ना तो वहां से इनका नाम पड़ा मदर टेरी सा शी वाज आप क्रिस्टियन बाय बर्थ ये अपने जनम से ही क्रिस्टियन थी एक स्पिरिट्वल लेडी एक स्पिरिट्वल लेडी थी शी वाज एन नन बाय जोई शी वाज अन डॉप्टी एस एंट लेडी विद नोडल्स ओंडनेस और कंपेशन इन हर वाज़ टेरी सा नॉट जसे निंपरेशन फोर इंस्पिरेशन फोर बिलियंस मिलियंस बट आल्सो फोर दा जैनरेशन तो कम मदर टेरी सा एक इंस्पिरेशन नहीं बल्कि आगे आने वाले लोगों के लिए बहुत जादा क्या रहेंगी मस्टोन अबाव डिस एक दयालू एक वैवार के लिए एक उनके लिए एक इंस्पिरेशन रहेंगी आगे आने वाली जैनरेशन के लिए वी डिवोर्टेट हर एंटार लाइफ फोर वैल बिंग ऑफ अफ अधर दूसरों का भला चाहने में उन्हें पूरी जिंदीगी त्यांग दी देर्फोर व त्यारिशा ने अपनी लाइफ में बहुत ज्यादा स्ट्रगल किये जो भी गरीब लोग थे उनके उनके काफी मदद करी और जो जरूरत मंद लोग थे उन पे बहुत ज्यादा उनकी भी बहुत हैल्प करी तो उन्होंने बहुत अपने जिंदीगी में किसी वज़ा से पूचित ज़ते ने दिन सब्सक्राइब